Hello everyone, welcome to Scoreplus. This is Shailendra Pandey, your physics mentor. तो प्यारे बच्चों, हम लोग Electricity चैप्टर में काफी कुछ पढ़ चुके थे। आज हम लोग इस चैप्टर के लगभग एंडिंग की तरफ हैं और हम लोग पढ़ने वाले हैं heating effect of electric current. किसी भी वायर में अगर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है तो वहां पर उस करंट को अपोज करने वाला होता है रेजिस्टेंस, और उन दोनों की आपसी भिड़ंत की वजह से ही वहां पर हीट जनरेट होती है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप कोई काम करना चाहते हो और आपको कोई दूसरा पर्सन अपोजिट डायरेक्शन में खींच रहा है कि नहीं मैं नहीं करने दूंगा, और आप कहते हो नहीं मैं करूंगा, तो क्या होगा भाई? आपस में एक दूसरे में लड़ाई झगड़ा होगा। और लड़ाई झगड़ा जब भी, भी होता है मेरे प्यारे बच्चों, वहां गर्मा गर्मी होती ही होती है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं heating effect of electric current. तो यहां पर मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग यही चीज को समझने वाले हैं कि अगर ये कोई एक मान लो हीटिंग कॉइल है, आपने देखा होगा इस तरह का कॉइल हीटर में लगा होता है। इस कॉइल में आप देखो अगर करंट फ्लो हो रहा है तो ये देखो एकदम रेड हॉट हो गया है। रेड हॉट होने का मतलब इसका टेम्परेचर इतना ज्यादा है कि बहुत ह्यूज अमाउंट में हीट रिलीज कर रहा है। तो यहां पर ये जो हीटिंग इफेक्ट है वो हीटिंग इफेक्ट किसकी वजह से देखने को मिलता है? मेन कारण है इसका resistance of the conductor. Main reason है रेजिस्टेंस। जितना ज्यादा उस कंडक्टर का रेजिस्टेंस होगा या रेजिस्टर का रेजिस्टेंस होगा मेरे प्यारे बच्चों, वहां पर हीट भी उतनी ही ज्यादा जनरेट होगी, क्योंकि अपोजिशन करंट का उतना ही ज्यादा होगा। तो देखो लिखा है when electric current is passed through a high resistance wire like nichrome. High resistance wire example के तौर पर nichrome, the resistance becomes The resistance wire becomes very hot and produces heat. This is called heating effect of the current. तो यहां पर ये जो रेजिस्टेंस वाला वायर है, ये जो रेजिस्टेंस वाला कॉइल है, ये कॉइल एकदम रेड हॉट हो चुका है। बहुत ह्यूज अमाउंट में ये करंट को रिलीज, यानी कि एनर्जी को, हीट एनर्जी को मेरे प्यारे बच्चों ये रिलीज कर रहा है। तो आप ऐसा मत समझना कि अगर कोई भी करंट कैरिंग वायर है तो वो हमेशा सिर्फ हीट एनर्जी रिलीज करता है। नहीं, यहां पर हमारा काम था, यहां पर हमारी जरूरत थी कि ये हीट एनर्जी ही रिलीज करे, इसलिए हम लोगों ने इस सिस्टम को ऐसा बनाया कि इसमें जैसे ही करंट फ्लो कराओ ये हीट होने लगता है और हीट एनर्जी रिलीज करने लगता है। लेकिन बाकी जो सारे इंस्ट्रूमेंट्स है, जैसे आपका मोबाइल है, आपका लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, टीवी है, एसी है, तो ये केवल हीट रिलीज नहीं करता, बट हाँ कुछ अमाउंट में हीट जरूर रिलीज करता है। क्यों? क्योंकि वहां पर कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस है, करंट के रास्ते में कुछ ना कुछ रुकावटें हैं, और उन्हीं रुकावटों की वजह से वो वहां पर कुछ ना कुछ हीट रिलीज करता रहता है। हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के बारे में अगर मैं आपको फॉर्मूला समझाऊं तो बेटा जरा देखो ध्यान से, पावर जो होता है, power is equal to rate of consumption of energy, यानी कि पावर को हम लोग लिख सकते हैं energy consumed Energy consumed upon time taken, energy consumed upon time taken. और यहां से अगर हम लोग पावर को समझें तो पावर का मतलब हो गया, देखो कितना एनर्जी कंज्यूम हुआ यहां पर, है ना, so that will be total work done divided by time taken. अगर हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वाले फार्मूले को यूज करेंगे तो यहां से हम लोग कुछ वैल्यू निकाल सकते हैं। जरा ध्यान से देखो, देखो दो तरीके हैं इसको डिराइव करने के। अगर मैं वर्क की बात करूं तो वर्क होता है पावर इंटू टाइम, या कह लो एनर्जी कंज्यूम्ड जो है वो है पावर इंटू टाइम, तो मैं इसको ई भी लिख सकता हूं, एक ही बात है। एनर्जी या work that is equal to power multiplied by time. और लास्ट लेक्चर में मेरे प्यारे बच्चों हम लोग पावर के बारे में पढ़ चुके हैं। पावर के तीन फार्मूले थे। सबसे पहला पावर का फार्मूला था P बराबर वी आई, दूसरा फार्मूला था P बराबर आई स्क्वायर आर, और तीसरा फार्मूला था V square upon R. ये तीन फार्मूले हमारे पास पावर के थे। ये तीनों फार्मूले में से हम लोग कोई भी यूज कर सकते हैं, जो भी आपको उचित लगे, जो भी आपको सही लगे, है ना। तो यहां पर आप लोग ध्यान से देखो, we can write here power की जगह अगर मैं वी आई लिखूंगा तो एनर्जी का फार्मूला बनेगा वी आई टी. पावर की अगर मैं आई स्क्वायर तो एनर्जी का फार्मूला बनेगा आई स्क्वायर आर टी। पावर की जगह अगर मैं लिखूंगा वी स्क्वायर अपॉन आर तो भी इसका फॉर्मूला बनेगा V square upon R multiplied by T, इस तरीके का। तो ये आपके पास एनर्जी के फार्मूले हो गए और यही एनर्जी है आपकी heat energy, that is the heat released when the current is flowing. किसी भी कंडक्टर में मेरे प्यारे बच्चों अगर करंट फ्लो हो रहा है तो इतना अमाउंट ऑफ हीट वहां पर जनरेट होगा, तो इस एनर्जी को आप हीट एनर्जी भी लिख सकते हो। और हम सभी को पता है, अगर मैं आपसे कहूं कि बेटा यूनिट ऑफ एनर्जी बताओ तो यूनिट ऑफ एनर्जी हमारा होता है जूल। यूनिट ऑफ एनर्जी होता है हमारा जूल। वर्क का भी यूनिट क्या होता है? जूल। लेकिन इसका एक यूनिट और भी होता है कैलोरी, और हमारे पास इनके बीच में रिलेशन भी है। One calorie is equal to 4.2 joules. One calorie is equal to 4.2 joules. तो आप चाहे कैलोरी में आंसर दो, चाहे जूल्स में आंसर दो, ये आपके ऊपर है और ये आपके पास फार्मूले हो गए, है ना। अब आ जाते हैं इसके दूसरे मेथड पर, क्योंकि हम लोगों ने इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पढ़ रखा था, V बराबर W by Q, यहां से मैं लिख सकता हूं W is equal to QV। और यहां पर बेटा हम लोग लिख सकते हैं चार्ज की जगह पर करंट इंटू टाइम, क्योंकि current is equal to charge upon time, तो charge is equal to current into time. और जैसे ही आप लिखोगे, जरा चेक करो, करंट I time T और पोटेंशियल V, तो W का यानी कि वर्क डन का यानी कि एनर्जी का एक फॉर्मूला हमारे पास फिर से आ गया VIT।
Energy consumed is equal to V I T. या फिर आपका मन है, आप कहोगे नहीं सर मैं यहां ओम्स लॉ यूज करूंगा, तो बेटा इसी V की जगह अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ आप यूज कर लेना I R, P बराबर I R है ना, तो I R into I T, तो ये आपका बनेगा आई स्क्वायर आर टी। आप कहोगे नहीं सर मैं फिर से ओम्स लॉ यूज करूंगा, तो मैं कहूंगा ठीक है भाई करंट की जगह लिखो V by are, तो मेरे प्यारे बच्चों ये बन गया V by are का होल स्क्वायर आर टी, और इसको आप अगर सिंप्लीफाई करोगे तो W की वैल्यू आएगी V square upon R multiplied by T. तो यही तीन फॉर्मूले वर्क डन के हैं। अगर आपसे कहा जाए कि भाई ये Q charge है, V potential के थ्रू पास हुआ है, तो आप बताओ कितना वर्क करना पड़ा, QV, कितनी एनर्जी आ गई, QV। भाई जितना हमने वर्क किया होगा उतनी एनर्जी मेरे पास रही होगी, है ना। बिना एनर्जी के तो मैं कोई वर्क कर नहीं सकता। इसका मतलब अगर वो चार्ज 10 जूल का वर्क कर रहा है तो प्यारे बच्चों उसके पास 10 जूल की एनर्जी है, और वही तो यहां पूछा जाता है। तो अगर आपसे एनर्जी पूछा जाए, आपसे वर्क पूछा जाए, दोनों के लिए कॉन्सेप्ट आपके पास सेम है, दो तरीके हैं, दोनों तरीकों से आप इसको डिराइव कर सकते हो। तो फिलहाल यहां पर सिंपल है, एनर्जी यानी हीट एनर्जी का फॉर्मूला है V I T I square R T या V square upon R into T. इसमें ये जो फार्मूला आया ना H is equal to I square R T, ये फार्मूला खास है क्योंकि इसी को हम लोग Joules law of heating भी कहते हैं। It is also known as Joule's law of heating. Joule's law of heating हमको ये बताता है कि जो हीट एनर्जी है, जो हीट एनर्जी यहां पर जो प्रोड्यूस हो रहा है, that is proportional to square of the current. जितना ज्यादा वहां पर करंट फ्लो हो रहा होगा, हीट एनर्जी उतनी ही ज्यादा वहां पर फ्लो हो रही होगी। Heat energy is directly proportional to resistance also. Resistance के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो भी वहां पर हीट बढ़ेगा। And this heat is directly proportional to time also. मतलब जितना ज्यादा समय के लिए आप उस कंडक्टर में हीट फ्लो करा रहे हो, करंट फ्लो करा रहे हो, वो उतना ही ज्यादा हीट वहां पर रिलीज करेगा। तो हीट जो होता है that is directly proportional to square of the current, that is directly proportional to resistance, that is directly proportional to time. तीनों चीजों को अगर आप कंबाइन करते हो तो बनता है H proportional to I square R T, और प्रोपोर्शनलिटी हटेगा तो आप सबको पता है एक कांस्टेंट आएगा, और वो कांस्टेंट यहां पर चांस की बात है वन होता है। तो मैंने प्रोपोर्शनलिटी हटाया, कांस्टेंट लगाया K, और K की वैल्यू प्यारे बच्चों यहां पर वन होती है, इसलिए हमारा हीट का फॉर्मूला बन गया आई स्क्वायर आर टी।
I square R T. तो हीट का प्यारे बच्चों फार्मूला क्या आ गया? Joules law of heating के हिसाब से I square R T. So according to Joule's law of heating given by the formula H is equal to I square R T, it is clear that heat produced in the wire is directly proportional to square of the current, directly proportional to resistance, directly proportional to time. ये फार्मूला हमारे पास आ गया। कुछ बच्चों के मन में अब ये डाउट जरूर आ सकता है कि सर अगर वो हीट प्रोपोर्शनल टू रेजिस्टेंस है और सर रेजिस्टेंस तो करंट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, रेजिस्टेंस बढ़ता है तो करंट घटता है, तो sir heat proportional to I square कैसे हो गया? ये एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है मेरे प्यारे बच्चों, लेकिन आप समझ लो ये इंडिविजुअली प्रोपोर्शनल है। इंडिविजुअली, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं। आप सबने फॉर्मूला पढ़ा होगा F बराबर ma, सुना तो जरूर होगा, पढ़ा भी होगा नाइन्थ क्लास में। Force is equal to mass into acceleration. और प्यारे बच्चों, if mass is constant, अगर मास कांस्टेंट है तो हम लोग कह सकते हैं force is proportional to acceleration. लेकिन अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, if acceleration is constant, तो अब हम कहेंगे force is proportional to mass. लेकिन अगर फोर्स कांस्टेंट है, if force is constant, तो यहीं से हम लोग कहेंगे m इंटू ए बराबर कांस्टेंट, और m into a constant होने का मतलब mass is inversely proportional to acceleration. तो देखो एक ही फॉर्मूले से तीन तरह की बात हुई। क्या? फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्सेलरेशन है, फोर्स प्रोपोर्शनल टू मास है, और मास खुद एक्सेलरेशन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अब मेरे प्यारे बच्चों यहां भी वही बात आई। देखो कितना इंटरेस्टिंग और कंफ्यूजिंग टॉपिक है, बच्चों को तुरंत कंफ्यूज कर सकता है कि सर यही फोर्स एक्सेलरेशन के प्रोपोर्शनल है, यही फोर्स सर मास के प्रोपोर्शनल है, लेकिन यही मास एक्सेलरेशन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो बेटा ये तीनों कंडीशंस अलग-अलग हैं, ध्यान से देखिए आप, ध्यान से देखिए, कंडीशंस अलग-अलग हैं। यहां पर मास कांस्टेंट है, यहां पर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, यहां पर फोर्स कांस्टेंट है। इस वजह से ऐसा हुआ है। इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा। प्रोपोर्शनल वाली बात तभी लिखोगे जब बाकी चीजें कांस्टेंट हो। जैसे मैंने बोला H proportional to I square, ये तब चलेगा जब R और T दोनों कांस्टेंट हो। When R and T both are constant. H proportional to R, ये तब चलेगा जब करंट एंड टाइम, या कह लो I square and time both are constant. ये तब चलेगा जब I square and R both are constant, क्योंकि प्यारे बच्चों जब भी भी प्रोपोर्शनलिटी हटेगा एक कांस्टेंट आएगा, ठीक। और अगर सोचो यहीं से, अगर अभी यहीं पर आप ये प्रोपोर्शनलिटी हटाओ, h बराबर लिखो, तो आई स्क्वायर के आगे का आरटी आपको लिखना पड़ेगा। इसका मतलब वो आरटी यहां कैसा है, कांस्टेंट है। आई स्क्वायर टी कांस्टेंट है, यहां पर आई स्क्वायर आर कांस्टेंट है। तो इस तरीके से ये बेटा लॉ बनता है, कंफ्यूज मत होना। I think मैंने आपका डाउट क्लियर कर दिया है, अगर आपके मन में कोई डाउट आया होगा तो। A potential difference of 250 volts is applied across a resistance of 500 ohms in an electric iron. Calculate current heat energy produced in joules in 10 seconds. अच्छा जी, आ जाओ जरा, देखो जरा। पोटेंशियल डिफरेंस हमको पता है 250 वोल्ट्स, रेजिस्टेंस हम लोग को पता है 500 ओम्स। हमसे कह रहे हैं सबसे पहले करंट बता दो, तो भैया ठीक है, using Ohm's law V is equal to I R, तो I is equal to V by R। V की है प्यारे बच्चों 250, रेजिस्टेंस है हमारा 500, तो करंट कितना हो गया 1/2 एम्पियर, यानी कि 0.5 ampere. Next, heat energy produced in joules बता दीजिए सर, हीट एनर्जी बता दीजिए सर। हीट एनर्जी का फॉर्मूला है प्यारे बच्चों I square R into T. Current हमने निकाल लिया 1/2, तो 1/2 स्क्वायर। रेजिस्टेंस हम लोग को गिवन है 500 ओम, टाइम हमें गिवन है 10 सेकेंड्स, तो ये वैल्यू आपकी आ गई है 5000 और बाई 4, 5000 बाई 4, तो ये आएगा आपका 1250 जूल्स, 1250 जूल्स। प्यारे बच्चों नेक्स्ट देखो, calculate the heat produced when 96,000 coulombs of charge is transferred in 1 hour through a potential difference of 50 volts. 50 volt का पोटेंशियल डिफरेंस है। देखो जरा क्या क्या गिवन है। चार्ज गिवन है 96,000 कूलम्स, टाइम बेटा गिवन है 1 आवर, 1 आवर का मतलब होता है 60 मिनट इंटू 60 सेकेंड्स, यानी 3600 सेकेंड्स।
और पोटेंशियल डिफरेंस हमको पता है 50 वोल्ट्स। कह रहे हैं हीट प्रोड्यूस्ड बता दो, H बता दो। तो बेटा H बराबर हीट जो प्रोड्यूस हुई, हीट एनर्जी है, है ना, एनर्जी का यहां पर फॉर्मूला है आई स्क्वायर आर टी, या फिर V square upon R into T, या फिर क्यू वी। हीट का फॉर्मूला क्या है? QV। भाई देखो मैं आपको समझा रहा हूं, अगर potential V is equal to W by Q है तो बेटा वर्क का एक फार्मूला QV भी तो हुआ, बोलो भाई QV भी तो हुआ, और यही वर्क तो एनर्जी के फॉर्म में होता है, यही तो हीट एनर्जी है। तो हीट एनर्जी का एक फार्मूला QV भी हो गया, जिसमें Q की वैल्यू है 96,000 और वोल्टेज की वैल्यू है 50 वोल्ट। जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे यह बनेगा 1 2 3 4 4 8 5 जीरोस, इतने जूल्स, इतने जूल्स, इतनी हीट एनर्जी यहां पर जनरेट होने वाली है प्यारे बच्चों। सिंपल सा फार्मूला लगा क्यूवी है, तो आप कहेंगे सर ये क्यों गिवन है, इसका कोई यहां यूज नहीं है, ठीक, कोई यूज नहीं है। या फिर भाई आप Q by T करते उससे आप करंट निकालते, ठीक। देखो मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप जबरदस्ती यूज करना ही चाहते हो, नहीं नहीं सर दिया है मैं करूंगा, तो भैया पहले निकालो current, current is equal to Q by T, use हो गया भैया, चार्ज अपॉन टाइम, ठीक। और फिर निकालो आप पावर, P बराबर VI, या सीधे सीधे चलो हीट निकाल दो इसके बाद, तो हीट का फॉर्मूला होगा VI into T। तो आप खुद चेक कर सकते हैं, I की जो वैल्यू तुमने निकाली है वो तुम यहां रखोगे, तो Q by T multi by T, T से T cancel ही होना है, अल्टीमेटली फार्मूला QV ही आना है। हाँ आपको अगर मेहनत करना है तो भाई कर लो, ये टाइम की वैल्यू को आप रख लो, रख के सॉल्व कर लो, लेकिन कोई फायदा नहीं है। क्यों हम फालतू मेहनत करें भाई। नेक्स्ट देखो, बढ़िया क्वेश्चन है। कह रहे two conducting wires of the same material and of equal lengths and equal diameters are first connected in series and then in parallel in a circuit across the same potential difference. Potential difference भी भाई साहब सेम है। The ratio of the heat produced in series and parallel combination would be. कह रहे करंट्स का रेशियो बता दीजिए, सॉरी हीट का रेशियो बता दीजिए जब उनको सीरीज में जोड़ा जाए और जब उनको पैरेलल में जोड़ा। सोचो बेटा, अगर मटेरियल सेम है इसका मतलब रेजिस्टिविटी सेम है, लेंथ भी सेम है, डायमीटर भी सेम है। डायमीटर सेम होने का मतलब एरिया सेम है और लेंथ तो क्लियरली दिया ही हुआ है। जरा सोचो, रेजिस्टेंस जो होता है R is equal to rho L by A, अगर दोनों का रेजिस्टिविटी सेम है, दोनों का लेंथ सेम है, दोनों का एरिया सेम है, तो प्यारे बच्चों क्या दोनों का रेजिस्टेंस भी सेम होगा? बिल्कुल। तो पहले इन्हीं दोनों को सीरीज में जोड़ा गया, इसका रेजिस्टेंस आर, इसका रेजिस्टेंस आर, सीरीज में जोड़ा गया सेम सोर्स से, सेम सोर्स है, इसका पोटेंशियल डिफरेंस सेम है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। कह रहे हैं देखो, first connected in series and then in parallel. अब इन्हीं दोनों को पैरेलल में जोड़ा जा रहा है, ये देखो विद सेम सोर्स, ये फिर से आर है, ये फिर से आर है, सेम सोर्स। देखो लिखा है parallel in a circuit across same potential difference. Potential difference दोनों बार प्यारे बच्चों सेम है, ठीक। और हमसे कह रहे हैं हीट का रेशियो बता दो। भैया मान लो जरा सीरीज वाले में हीट है एच एस, पैरेलल वाले में हीट है एच पी, तो क्वेश्चन में हमसे बोल रहे हैं heat in series upon heat in parallel बताओ। हीट का फॉर्मूला होता है बेटा आई स्क्वायर आर टी। तो करंट सीरीज का रेजिस्टेंस भी इक्विवेलेंट सीरीज का, टाइम तो सेम ही होगा। अगेन यहां पर formula I square R T, लेकिन पैरेलल का टाइम सेम है, है ना, टाइम सेम है, तो टाइम तो कैंसिल हो जाने वाला है। अब सिर्फ तुम्हें करंट निकालना है, तुम्हें रेजिस्टेंस निकालना है। अगर बात करें हम लोग सीरीज कॉम्बिनेशन का, तो प्यारे बच्चों सीरीज कॉम्बिनेशन में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है ना R one plus R two, तो ये बनेगा आर प्लस आर, जिसको आप लोग लिख सकते हो टू are. लेकिन अगर मैं बात करूं पैरेलल का, तो पैरेलल का फॉर्मूला था one upon R is equal to one by R plus one by R, तो टू बाई are. तो resistance in parallel will be R by two. ये हो गया टू are और ये है आर बाई टू। अब आ जाओ जरा करंट की बात करते हैं। यहां पर निकलने वाला करंट है प्यारे बच्चों करंट इन सीरीज, और अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ अगर मैं बात करूं, करंट इन सीरीज का मतलब हुआ V by are, तो V by two are. अगर मैं बात करूं करंट इन पैरेलल जो यहां से निकलेगा आईपी, पूरे कॉम्बिनेशन में जो जाएगा, अब भाई रेजिस्टेंस इस बार हो गया आर बाई टू, तो इस बार जो करंट होगा पैरेलल में according to Ohm's law that will be again V by resistance यानी आर बाई टू, तो ये टू ऊपर जाएगा बेटा, it will become two V by R. Clear? Use करो जरा, current in series V by two R का whole square, resistance in series two R, time से टाइम कैंसिल है, current in parallel two V by R whole square, resistance in parallel R by two, T से टी कैंसिल। प्यारे बच्चों यहां पर ध्यान से देखो, V से V, R से R, इस वाले R से ये वाला R, ये सब कैंसिल। क्या बचेगा? मैं लिख रहा हूं वन बाई फोर इंटू टू, तो वन बाई टू, टू का स्क्वायर फोर बाई टू तो टू, तो वैल्यू कितनी बची? वन बाई फोर। तो ये रेशियो कितना होना चाहिए बच्चों? This ratio must be one is to four. C option, C option is the correct option for this particular question. एक अच्छा बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, पूछा जा सकता है आप लोगों से बोर्ड एग्जाम में। अगला है applications of the heating effect of the current. तो ये जो हीटिंग इफेक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं इसका एप्लीकेशन क्या है? तो भाई साहब एप्लीकेशन वही है जहां तुमको हीट जनरेट कराना हो, तुम्हें गीजर की जरूरत हो, तुम्हें इलेक्ट्रिक आयरन की जरूरत हो, तुम्हें टोस्टर की जरूरत हो, है ना, हीटिंग कॉइल की जरूरत हो, जहां भी वहां पर आप इस हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट का यूज करोगे। जैसे देखो, the heating effect of the current is utilized in working of electrical heating appliances such as electric iron, electric kettle, electric toaster. Iron कपड़े के लिए, कपड़ा प्रेस करने के लिए। इलेक्ट्रिक केटल आप लोग जानते ही होंगे, पानी गर्म करने के लिए, चाय गर्म करने के लिए, कॉफी गर्म करने के लिए, दूध गर्म करने के लिए। इलेक्ट्रिक टोस्टर वो भी आप जानते हैं बहुत अच्छे से, ब्रेड्स के लिए। इलेक्ट्रिक अवन, अवन भी आप लोग जानते हैं, सबको पता है ये बात। रूम हीटर्स ये भी आप सब जानते हैं। वाटर हीटर्स जिसको आप गीजर्स भी कहते हैं, है ना, पानी गर्म करने के लिए ठंडियों में। तो जहां जहां हीट करने का काम है वहां पर आप इसको यूज करोगे, है ना।
इलेक्ट्रिक अवन जो होता है प्यारे बच्चों, जो आपके घर में अवन होगा उसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अलग होता है, है ना। लेकिन अगर आप लोगों ने देखा हो पेटीज, पेटीज जो हम लोग खाते हैं, पेटीज, पेटीज को कई बार हमारे कानपुर में तो ऐसा बहुत होता है, मोर देन मुझे लगता है 90% शॉप्स में पेटीज को एक दफ्ती, एक कह लो लकड़ी के एक डब्बे में रखते हैं और उसके अंदर 100 या 200 वाट की एक बल्ब जला देते हैं। 100 वाट की एक बल्ब अगर आपने जलाया तो आप सबको पता है वो बल्ब अपने आसपास हीट जनरेट करेगा और उसके अगल बगल पेटीज रखी होगी तो ऑब्वियस है वो भी हीट रहेगी, गर्म बनी रहेगी। देखो कितना बढ़िया इंडियन जुगाड़ है ये। तो ये heating effect of electric current की वजह से ही पॉसिबल हो पाया। अदरवाइज जो आपके घर में अवन होगा उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है, कभी उसके बारे में भी बात करेंगे। वहां पर बेटा वो फूड प्रोडक्ट के अंदर जो वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उनके ऊपर काम करता है और इसीलिए वो हीट को, मतलब फूड को अंदर से गर्म करता है, अंदर से गर्म करता है। कभी भी आप देखना, अगर आप पेटीज खरीदने गए हो और उसने पेटीज अवन में गर्म करके आपको दे दिया, आपने उसको उठाया, आपको लगा रही ये तो ज्यादा गर्म नहीं, आपने तुरंत खाया, लेकिन अंदर जो भरा था मटेरियल वो भीषण गर्म था भाई साहब, है ना, जीभ जल गई हमारी। ऐसा मेरे साथ तो भाई कई बार हो चुका है, है ना, आपके साथ भी उम्मीद है हुआ ही होगा। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि उसने उसको अवन में गर्म किया था। अवन का प्रिंसिपल अलग है, वो उसके अंदर जो आलू है या जो भी प्रोडक्ट है उसके अंदर जो बेटा वाटर का कंटेंट होता है उसको हीट करता है, तो अंदर से बाहर की तरफ गर्म करता है। जबकि नॉर्मली ये जो बल्ब वाला सिस्टम मैंने बताया या जो इलेक्ट्रिक हीटिंग वाला ये जो हमने सिस्टम आपको बताया, इसमें हम बाहर से अंदर की तरफ गर्म करेंगे। पेटीज गर्म होगा अगर बल्ब लगा करके तो पहले बाहर का सरफेस गर्म होगा, अंदर वाला बाद में गर्म होगा। अवन में मामला उल्टा होता है, उसमें अंदर से गर्म होना शुरू होता है। चलिए, the heating effect of the electric current is utilized in electric bulbs also, that is electric lamps producing light. Electric bulb अपने समय का एक बहुत तगड़ा एक्सपेरिमेंट था, एक तगड़ा इन्वेंशन था, जिसने हम लोगों को इतने लाखों साल तक, समझ लो लाखों के हजारों साल तक हम लोग को लाइट दिया। उसके पहले लाइट नहीं था। तो बल्ब में भी यही कॉन्सेप्ट है कि एक टंगस्टन का वायर होता है, उस वायर का मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है, उसमें हम लोग जब करंट फ्लो कराते हैं तो वो टंगस्टन एकदम से रेड हॉट हो जाता है और वो येलोइश लाइट जो है देना स्टार्ट कर देता है। The tungsten metal, सारा खेल किसका है भाई साहब? ये सारा खेल किसका है?
टंगस्टन का, टंगस्टन मेटल का। ये tungsten metal is used for making filaments of the electric bulbs because it has a very high melting point of 3380, 3380 degree Celsius. इतना ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है, मतलब जब बल्ब साढ़े तीन हजार डिग्री सेल्सियस तक गर्म हो जाएगा तब वो जाकर मेल्ट करेगा, अदरवाइज वो मेल्ट नहीं करेगा। तो प्यारे बच्चों समझ लीजिए हीटिंग इफेक्ट का बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है इलेक्ट्रिक बल्ब में। अगर इलेक्ट्रिक बल्ब के बारे में थोड़ी सी और बात करें तो मैं आपको बताऊं, इलेक्ट्रिक बल्ब जो होता है उसके अंदर जो टंगस्टन होता है उसके साथ कभी भी एयर नहीं भरा जाता, उसमें हमेशा इनर्ट गैसेस भरी जाती हैं जो उस टंगस्टन के साथ रिएक्शन ना करें, रिएक्ट ना करें। इसीलिए कभी भी बल्ब के अंदर हवा नहीं होती है। If air, अगर मैं कहूं नहीं जबरदस्ती मैं भरूंगा भाई हवा, तो देखो क्या होगा। If air is present in the electric bulb, अगर बल्ब में एयर प्रेजेंट हो, then extremely hot tungsten filament would burn up quickly in the oxygen of the air. जो टंगस्टन अंदर है, फिलामेंट जो है पतला सा, वो मेल्ट कर जाएगा क्योंकि वो उसको ऑक्सीजन मिल जाएगा, जल्दी से बर्न अप हो जाएगा। So electric bulb is filled with chemically unreactive gases, या उसी को हम केमिकली इनर्ट गैसेस भी कहते हैं। प्यारे बच्चों, इनर्ट गैसेस वो होती हैं जो किसी से रिएक्ट नहीं करती है, जिसका किसी से कोई लेना देना नहीं है, और लेना देना उसी का नहीं होता है जो अपने में फुलफिल्ड होता है, जिसका अपना काम बन चुका है, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, है ना, अपना काम बन चुका है, इसका अपना ऑक्टेट पूरा होता है, इसको किसी और की जरूरत प्यारे बच्चों नहीं होती है, किसी और से रिएक्ट नहीं करता। लाइक आर्गन, नाइट्रोजन और मिक्सचर ऑफ these. Argon भरा हो सकता है, नाइट्रोजन भरा हो सकता है, या दोनों के मिक्सचर को भरा जा सकता है उस बल्ब में, ताकि वो उस फिलामेंट से रिएक्ट ना करे। The gases like argon and nitrogen do not react with the hot tungsten filament and hence prolong the life of the filament of the electric bulb. Electric bulb जो है ये उसकी लाइफ को बढ़ा देता है क्योंकि ये उसके फिलामेंट यानी टंगस्टन के साथ कोई रिएक्शन शो नहीं करता है। अगला यूज देखो, the heating effect of the electric current is utilised in electric fuse for protecting household wiring and electrical appliances. ये भी एक बहुत बेहद इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इलेक्ट्रिक फ्यूज।
इलेक्ट्रिक फ्यूज क्या होता है? आपके घर में भी इलेक्ट्रिक फ्यूज लगा होगा, 100% एमसीबी लगा होगा। एमसीबी फ्यूज का एडवांस्ड फॉर्म है एमसीबी। फ्यूज क्या करता है? फ्यूज इस तरीके का एक सिस्टम होता है जिसमें देखो एक ग्लास का ट्यूब होगा और उसके अंदर एक वायर होगा। इस वायर को हम लोग बेटा बोलते हैं फ्यूज वायर। फ्यूज वायर ये क्या करेगा? अगर आपके घर में किसी कारण से करंट ज्यादा फ्लो हो रहा है, मान लो वोल्टेज ज्यादा आ गया तो करंट बढ़ जाएगा। करंट अगर बढ़ जाएगा तो वो सारे इंस्ट्रूमेंट्स को जला सकता है, उसमें इतनी हीट डेवलप कर सकता है कि वो फूंक जाएगा। इसलिए वहां पर फ्यूज लगाया जाता है। और फ्यूज क्या करेगा, जब ये फ्यूज आप स्टार्टिंग में ही लगा दोगे, इसीलिए घर में देखो स्टार्टिंग में ही एमसीबी लगता है। एमसीबी या फ्यूज का मतलब यह हुआ कि अगर करंट एक डिजायर्ड वैल्यू से भी ज्यादा आएगा तो ये जो फ्यूज वायर है ये तुरंत मेल्ट कर जाएगा। फ्यूज वायर का मेल्टिंग पॉइंट हमेशा कम होता है, ज्यादा नहीं होता, कम होता है। इसका काम ही है कि अगर करंट ज्यादा है तो ये मेल्ट हो जाए, और अगर ये मेल्ट हो जाएगा तो सर्किट वहीं पे ब्रेक हो गया, करंट का फ्लो वहीं पे बंद हो गया, करंट आगे नहीं जाएगा। और प्यारे बच्चों, करंट आगे नहीं जाएगा तो हमारे जो बाकी सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, डिवाइसेस हैं, वो सब बच जाएंगे। ये इसका कॉन्सेप्ट है, ठीक। तो देखो लिखा है, a fuse is a short length of a thin tin plated copper wire. Thin क्यों किया? एरिया कम करने से रेजिस्टेंस बढ़ता है, है ना। हैविंग लो मेल्टिंग पॉइंट, इसका मेल्टिंग पॉइंट कम है। The thin fuse wire has a higher resistance than rest of the electrical wiring in the house. Resistance इसका ज्यादा होता है। क्यों रेजिस्टेंस ज्यादा होता है, क्या फायदा उससे? ताकि ये हीट भी जनरेट करे। It is a high resistance thin wire, high resistance है और थिन वायर है। Resistance inversely proportional to cross sectional area होता है बेटा। अगर थिन वायर होगा रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, और प्यारे बच्चों अगर रेजिस्टेंस इसका ज्यादा है तो हीट ज्यादा जनरेट करेगा, तो जल्दी मेल्ट होगा। अगर करंट बढ़ा तुरंत मेल्ट हो जाएगा। जैसे ही मेल्ट हुआ सर्किट ब्रेक हो गया, करंट आगे जाएगा नहीं, हमारे बाकी सारे इंस्ट्रूमेंट्स बच गए। तो ये समझ लो एक सेफ्टी गार्ड की तरह काम करता है आपके घर में। इसलिए एमसीबी का होना, फ्यूज का होना बहुत बहुत जरूरी है। आ जाइए कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस की बात करते हैं।
ये कुछ एमसीक्यूज हमारे पास है। देखिए, the heat produced by passing an electric current through a fixed resistor is proportional to, कह रहे हैं जो हीट है अगर मैं उसको रेजिस्टर से फ्लो कराऊं तो that is proportional to magnitude of the resistance of the resistor, temperature of the resistor, magnitude of the current, time for which the current is passed. आपसे कह रहे हैं जो हीट है वो किसके स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो हम सब पढ़ चुके हैं Joules law of heating में H proportional to I square था, इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा है, सी वाला। देखो Joules law of heating आपने पढ़ा था, वो होता है H is equal to I square R T, है ना। यहां पर बोल रहे हैं मैग्नीट्यूड ऑफ रेजिस्टेंस, मतलब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बोल रहे हैं H proportional to R square, तो भाई ऐसा तो नहीं होता। H proportional to temperature square, तो टेम्परेचर का तो कोई खेला ही नहीं है। टाइम, तो कह रहे हैं H proportional to time का स्क्वायर, तो ये भी यहां पे ऐसा होता ही नहीं है। तो एक ही ऑप्शन आपका करेक्ट है and that option is C part. Next question, the current passing through electric kettle has been doubled. कह रहे हैं करंट को डबल कर दिया, हीट प्रोड्यूस्ड will become. तो प्यारे बच्चों, Joules law of heating की अगर मैं बात करूं तो H proportional to I square होता है। अगर आपने करंट को डबल कर दिया, अगर आपने करंट को डबल कर दिया तो आप मुझे बताओ जो हीट यहां पर जनरेट होगा H dash, that will be proportional to two I square. अगर मैं प्रोपोर्शनलिटी साइन ऊपर वाले में हटाऊंगा तो बनेगा H बराबर K I square और नीचे वाले में बनेगा H dash बराबर K four I square. तो आप लोग देख सकते हैं H dash is equal to four times H, चार गुना हो जाएगा। So heat produced will become four times. So correct option is C option. Next question, electric fuse works on the, electric fuse किस कॉन्सेप्ट पर वर्क करता है? केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट गलत है, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट गलत है। भाई मैग्नेट का तो कोई खेल नहीं है, वो तो अभी हम लोग आगे चैप्टर आएगा पूरा मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, वहां पर पढ़ेंगे। लाइटिंग इफेक्ट ऑफ करंट गलत है, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट सही है। अरे बच्चों करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ? D option. Next, the elements of electrical heating devices are usually made of, कह रहे हैं जो इलेक्ट्रिकल हीटिंग डिवाइसेस होते हैं वो किससे मिलकर के बना होता है? टंगस्टन का, ब्रोंज का, नाइक्रोम का, आर्गन का? नाइक्रोम का। देखो आर्गन तो इनर्ट है, इससे मतलब ही नहीं है। टंगस्टन आप बल्ब में यूज करते हो, बल्ब का काम है लाइट देना, ना कि हीट देना, समझ रहे हैं? बल्ब का काम लाइट देने का है और टंगस्टन आप यूज नहीं करते हो, आप नाइक्रोम यूज करते हो। कोई भी हीटिंग एलिमेंट होगा नाइक्रोम का वायर यूज किया जाएगा क्योंकि उसकी रेजिस्टिविटी काफी ज्यादा होगा, मेल्टिंग पॉइंट काफी ज्यादा होगा। कह रहे हैं heat produced in a wire of resistance X, resistance X है, current Y flows through it in time Z, time की वैल्यू Z है, गिवन बाय। कह रहे हीट का फॉर्मूला बता दो। तो प्यारे बच्चों हीट का फॉर्मूला होता है H बराबर I square R T। I का मतलब Y, तो Y square, R का मतलब X और T का मतलब है Z। तो देखो ऐसा ऑप्शन कौन सा है, Y square X Z, Y square X Z, केवल यहीं पे देखो यहां X square है तो ये तो गलत हो गया, ये मुझे सही लग रहा है बी ऑप्शन, बाकी भी चेक कर लेते हैं। यहां पर y है तो ये गलत हो गया, यहां भी y है, ये भी गलत हो गया, तो I think correct option is B part. आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Which of the following characteristic is not suitable for a fuse wire? Fuse wire में जो आज आपने फ्यूज पढ़ा है उसमें कौन सा कैरेक्टरिस्टिक सूटेबल नहीं है? Thin and short, thick and short, low melting point, higher resistance than rest of the wiring. देखो हाई रेजिस्टेंस तो होता ही होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक, ये तो पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है। लो मेल्टिंग पॉइंट, ये भी पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है, है ना। थिन भी होना चाहिए, ये भी पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है। केवल एक पॉइंट गलत है, कौन सा? थिक। थिक वायर नहीं होना चाहिए, थिक होगा तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। इसका मतलब बी ऑप्शन गलत है, इसलिए यहां पर वही बी ऑप्शन सही है। हमसे कहा गया क्वेश्चन में which of the following is not suitable, तो B option is not suitable, बाकी तीन सही है, केवल ये गलत था, ये पॉइंट कॉन्सेप्ट के हिसाब से गलत था, इसलिए यही यहां पर हमारा आंसर है। ऐसे क्वेश्चंस बेटा ध्यान से पढ़िएगा। अगर लिख दिया गया जरा सा एक इत्तू सा केवल लिख दिया नॉट, भाई साहब मामला एकदम बदल जाता है, है ना। जरा भी आपने गलती किया, गया आपका क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो, in a filament type light bulb most of the electric power consumed appears as. अगर हम लोग किसी लाइट बल्ब की बात करें तो ज्यादातर जो इलेक्ट्रिक पावर है वो किस फॉर्म में आपको दिखाई पड़ेगा? Visible light, Infrared rays, ultraviolet rays या फ्लोरेसेंट लाइट। अगर कोई लाइट बल्ब है तो ज्यादातर इलेक्ट्रिक पावर किस फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा? विजिबल लाइट के फॉर्म में, इंफ्रारेड लाइट के फॉर्म में, अल्ट्रावायलेट के फॉर्म में या फ्लोरेसेंट लाइट के फॉर्म में? तो ये आपका ऑप्शन है इंफ्रारेड रेज। वैसे हम लोगों को इलेक्ट्रिक बल्ब जो लाइट देता है, येलोइश कलर की लाइट होती है, है ना, फील तो आता है, वो दिखाई नहीं पड़ता, ठीक है ना, इसलिए वो कौन सा हुआ? Infrared rays. Next, which of the following is most likely temperature of the filament of an electric light bulb when it is working on normal 220 volt supply line? कह रहे 220 वोल्ट की सप्लाई लाइन पर अगर कोई लाइट बल्ब है, उसके फिलामेंट की बात करें तो उसका टेम्परेचर कहां तक हो सकता है? 500, 1500, 2500, 4500। देखो मेल्टिंग पॉइंट जो था वो 3350 के आसपास था, मतलब मैंने अभी पढ़ाते समय भी बोला था 3500 डिग्री सेल्सियस तक, तो 4500 तो हो नहीं सकता भाई साहब, है ना। इसका मतलब मोस्ट सूटेबल ऑप्शन कौन सा हुआ? सी वाला, क्योंकि यहां भी बोला जा रहा है मोस्ट लाइकली टेम्परेचर, तो मोस्ट लाइकली टेम्परेचर कौन सा हुआ? 2500 degree Celsius. Last question, if the current flowing through a fixed resistor is halved, कह रहे करंट को अगर आधा कर दिया जाए, heat produced in it will be, heat का क्या होगा? देखो heat proportional to current square है, करंट को अगर आप आधा करोगे तो हीट आपका 1/4 हो जाएगा, क्योंकि आई बाई टू का होल स्क्वायर बनेगा, सो इट विल बिकम 1/4। तो प्यारे बच्चों करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा हुआ? C option. तो ये था आपका heating effect of the electric current और उस पर बेस्ड कुछ एमसीक्यूज। आई होप आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों को ये पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा, ये चैप्टर भी पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। सभी लोग जम के मेहनत करिएगा और इस चैप्टर के बाकी सारे लेक्चर्स को भी ध्यान से देखिएगा।